Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो जैसा कि आपको पता है, अभी हम इस वाली सीरीज़ में RRB NTPC के जितने भी previous year paper हुए हैं आपके, वो सारे डिस्कस कर रहे हैं। आप देख भी सकते हो हमारा आज का पेपर जो हम उठाने वाले हैं RRB NTPC second April 2016 shift two का है एंड I think ये हमारा सेट नंबर सेवन है, ठीक है। कौन सा है ये हमारा सेट नंबर सेवन है। इसके पहले के आप सारे के सारे सिक्स सेट I hope कि देख चुके होंगे। अगर आपने नहीं देखा है तो जाके उन्हें ज़रूर चेकआउट करें, ठीक है, समझें और उसमें क्या क्या आपके यूज़ हुए हैं। आप, आपके देखो बेसिकली ना अपने पूरे आरआरबी के एनटीपीसी के जितने पेपर हुए ना, जब आप इन सारे पेपर्स को कर लोगे उसके बाद आपको एक पैटर्न दिखेगा कि एनटीपीसी का पूछने का जो पैटर्न है वो आपके कुछ कुछ टाइप हैं, वो उन्हीं टाइप से बार बार क्वेश्चंस को पूछता रहता है। तो हम क्या करते हैं, इसको डिस्कस करना शुरू करते हैं, ठीक है। शिफ्ट टू का पेपर है, ट्वेल्व थर्टी से टू पी एम तक ये हुआ था, ठीक है। हटाता हूँ इन सारी चीज़ों को, आप देखेंगे। चलो भाई, अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूँ कि आपको सबसे पहला काम क्या करना है, जैसे ही आपके सामने कोई भी क्वेश्चन आता है वहाँ पे आपको वीडियो को पॉज करना है, खुद से आपको क्वेश्चन को ट्राई करने की कोशिश करनी है, ठीक है। इसके बाद में अपनी अप्रोच लगाओ, क्या आप सोच सकते हो, कैसे क्वेश्चन को लगा सकते हो। उसके बाद में आप सॉल्यूशन को समझेंगे, उसको लगाएंगे, तो फिर उस चीज़ का मज़ा ही अलग आएगा और आपको प्रैक्टिस भी होती जाएगी, ठीक है। और ये मैं प्रीवियस ईयर लगा जो कराने का मेरा मेन मोटो है वो ये है कि आजकल क्या हो रहा है ना कि एनटीपीसी की तैयारी करनी है, ये करना है, वो करना है, इस चक्कर में पता नहीं क्या दुनिया जहान की चीज़ें आपको बता दी गई हैं। मेन मुद्दा क्या है आपका, जो previous year paper है वो तो कोई करा ही नहीं रहा है, ठीक है। मतलब बा-, बाकी की सारी चीज़ें करा दी जा रही हैं, ये लेवल वो लेवल एडवांस लेवल, क्या बोलूँ अभी, खैर। तो मेन मुद्दा है कि आपने कुछ भी पढ़ा हुआ X Y Z doesn't matter, जब तक आपको पेपर का पैटर्न ही नहीं पता है, आपको यही नहीं पता है कि इसमें जो क्वेश्चन आते हैं वो स्टैटिस्टिक्स से कौन से टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, या आपका पॉलीगन से अगर क्वेश्चंस आते हैं, पॉलीगन से क्वेश्चन आना पक्का है तो कौन से टाइप का वो क्वेश्चन आता है, या फिर किस टाइप के क्या क्वेश्चंस आने पक्के हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस नहीं आते हैं कौन से टॉपिक से, तो ये सारी चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यही हमारा मोटा है, इस तरीके से हम सॉल्व कर रहे होंगे। अब देखो सेकंड वाला जो मेरा है वो है कि मैं आपसे जब भी क्वेश्चन पूछूंगा, बीच में समझ में आया कि नहीं आया, हाँ बोलो हाँ, तो आपको फटाफट से जहाँ भी बैठे हुए हो वहाँ पे बैठ के आपको हाँ या ना में आंसर देना है। अगर समझ में आएगी सारी चीज़ें तो हाँ बोलना है, नहीं आया तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में अपना डाउट ज़रूर डाल देना कि सर मुझे ये बात समझ में नहीं आई, ये समझा दें, तो मैं आपको वो भी क्लियर कर दूंगा, ठीक है। खैर इसके अलावा और भी सीरीज़ हैं कोर्स में, तो आप जाके उन्हें भी देख सकते हो। बहुत सारे कोर्सेस हमारे चैनल पर पड़े हुए हैं, आप जाके उनकी प्लेलिस्ट को ज़रूर देखें, ठीक है। अगर आप सी जी एल टीयर वन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तब भी आपको कई सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और जी के के लिए सबसे special static GK premium course चल रहा है, उसे जाके ज़रूर देखें, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस के बाद बनाया गया है वो। आपके टॉप टॉपिक्स हैं जो उनकी थ्योरी कराई जा रही है, थ्योरी हो गया, ट्रिक्स हो गई याद करने की, तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए निकल के आ सकती हैं वो सारी आपको कराई जा रही हैं। जैसे अभी सी एच एस एल का एग्जामिनेशन होगा ना, तो उनके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। एंड सी जी एल के सारे पेपर करा दिए गए हैं, तो सी एच एस एल वाले बच्चों के लिए सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। और टीयर टू के लिए जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए हॉट्स क्वेश्चन सीरीज़ चल रही है मैथ की अभी, तो उसे जाके आप ज़रूर देख लेना, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने कॉन्सेप्ट वगैरह वार्म अप करने में, ठीक है। और भी बहुत सारी सीरीज़ हैं, जाके आप वो चेक कर लेना, ठीक है। फिलहाल हटाता हूँ यहाँ से, क्वेश्चन नंबर वन समझेंगे। अब देखो क्वेश्चन नंबर वन अपने पास में क्या दे रखा था, simple interest on a certain sum of money invested at a certain rate for two years. बात क्या है, उसने बोला कि सिंपल इंटरेस्ट जो मुझे ऐसा ही मिलता है ना, किसी मैंने लेट से मेरा प्रिंसिपल पी था, इस पी पर मुझे सिंपल इंटरेस्ट यानी कि साधारण ब्याज मिल रहा है किसी रेट पर। लेट से हमारा जो रेट है वो आर है, आर रेट पर हमें टू दो ईयर्स यानी कि दो साल के लिए अमाउंट मिल जाता है मुझे बारह सौ का। बात समझ में आ रही है क्या? ये सिंपल इंटरेस्ट का ही अमाउंट है। अब ये ना लैंग्वेज में बड़ा कन्फ्यूज़न होता है बच्चों को, तो ये लिखा हुआ है सिंपल इंटरेस्ट अमाउंट्स टू, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट टू ईयर्स का। बात की गहराई को समझेंगे, टू ईयर्स का सिंपल इंटरेस्ट कितना है, ट्वेल्व हंड्रेड है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि वन ईयर का जो सिंपल इंटरेस्ट होगा वो क्या होगा आपका, पी इंटू में आर अपॉन हंड्रेड, हाँ कि नहीं, क्योंकि टी तो वन हो गया, और ये आपका इक्वल टू हो जाएगा दो साल का सिंपल इंटरेस्ट ट्वेल्व हंड्रेड है, तो वन ईयर का कितना हो जाएगा भाई, सिक्स हंड्रेड हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बोलो हाँ। क्लियर है, इतनी सी बात समझ में आती है क्या? अब यहाँ से मुझे एक बात पता चल गई है। दूसरी बात, the compound interest on the invested at the same rate of interest for two years. अब वो बोल रहा है कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट है ना, कंपाउंड इंटरेस्ट सेम प्रिंसिपल पर, सेम रेट पर और सेम टाइम पर, यानी टाइम भी अपना टू इयर्स का दिया हुआ है ना, देखो ये वाला टाइम भी टू इयर्स का था, तो सेम टाइम जो कि टू इयर्स का है, सेम प्रिंसिपल है, सेम रेट है, हमारा जो अमाउंट निकल के आता है वो निकल के आता है ट्वेल्व नाइन्टी। क्लियर है, बात की गहराई को समझ पा रहे हैं सारे लोग। अब देखो, अब मैं ज़रा यहाँ से ये सारी चीज़ें हटा देता हूँ। अब मैं आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे समझाना चाहूँगा और आपको एक डायरेक्ट, जो डायरेक्ट फार्मूला निकल के आता है वो तो आपको पता होना ही चाहिए, लेकिन उसके साथ में कैसे निकल के आता है, क्या होता है ना, कई सारे लोग आपको जादू दिखा देते हैं, क्या होता है, मैजिक दिखा देते हैं मैथमेटिक्स में। तो बेटा ये मैथमेटिक्स है, मैजिक नहीं है, तो हमें इसमें सारी चीज़ें समझनी होती हैं क्या कहाँ से आया है, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, जो हम चीज़ें समझते हैं जहाँ से कॉन्सेप्ट निकलता है, आजकल जो आपके पेपर्स हैं ना वो वहीं पर आपके वहीं से कॉन्सेप्ट को उठाते हैं, बीच कॉन्सेप्ट से आपके क्वेश्चंस को पूछा जाता है, ठीक है। फिलहाल हटाता हूँ, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे अब मेरी बातों को, ठीक है। अब देखो, लेट्स से मैंने कहा मुझे सी आई निकालना है, मुझे नहीं पता प्रिंसिपल क्या है क्या नहीं है, जो भी है, बस मुझे ये पता है कि एक साल का जो सिंपल इंटरेस्ट है वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, ये मैंने आपको सिखा दिया था, हाँ कि नहीं। वन ईयर का जो सिंपल इंटरेस्ट है वो सिक्स हंड्रेड है। अब देखो, अब अगर मैं कहूँ सी आई जो फर्स्ट ईयर का होगा वो कितना हो जाएगा। अब मुझे आप लोग एक बात बताओ, फर्स्ट ईयर का सी आई और एस I equal होता है कि नहीं होता है, क्योंकि दोनों क्या होते हैं आपका प्रिंसिपल के ही ऊपर रेट निकाला जाता है, हाँ कि नहीं। तो फर्स्ट ईयर का जो एस आई सी आई होगा वो भी सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, बोलो हाँ, ठीक है, समझ में आ रहा है। इसी तरीके से अगर मैं बोलूँ सेकेंड ईयर का जो सी आई होगा वो देखो कितना रहा होगा। सेकेंड ईयर का जो सी आई होगा वो एक तो सिक्स हंड्रेड का, पहली बार तो जो प्रिंसिपल पे रेट है वो सिक्स हंड्रेड है, यानी कि सिक्स हंड्रेड का तो सिक्स हंड्रेड, और इसके बाद में वो सिक्स हंड्रेड का भी कितना होगा, जितना भी आपका रेट परसेंट हुई होगी वो भी निकल के आएगा। लेकिन आपको यहाँ पे पता है कि दो साल का जो टोटल सी आई है टू इयर्स का वो ट्वेल्व नाइन्टी रुपीज़ है, यानी कि सिक्स हंड्रेड तो ये हो गया, सिक्स हंड्रेड ये हो गया, बचा कितना, नाइन्टी बचा कि नहीं बचा, बोलो हाँ। अब ये नाइन्टी मुझे पता है, लेकिन अब मुझे ये भी पता है कि ये नाइन्टी क्या है, रेट परसेंट है सिक्स हंड्रेड का। यानी कि अगर मैं आपसे बोलूँ कि सिक्स हंड्रेड का जब मैंने रेट परसेंटेज निकाला तो मुझे नाइन्टी मिल गया, तो मैं यहाँ से आर निकाल सकता हूँ कि नहीं निकाल सकता हूँ। देखो ये कितना हो जाएगा, ये आपका ज़ीरो ज़ीरो से zero zero cancel, R equal to कितना आ जाएगा, सिक्स वन जा सिक्स, ऐसे से काट रहा हूँ, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, यानी कि मुझे रेट कितना मिल गया यहाँ से, फिफ्टीन परसेंट का मिल गया कि नहीं मिल गया, बोलो हाँ। क्या आप ये बात समझ पा रहे हो? तो आपको यहाँ पर सारी चीज़ें समझ के रखनी है, ठीक है। मैं आपको दूसरा तरीका भी समझा दूंगा, जो आपको जादुई ट्रिक समझाई जाती है ना, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ आता कहाँ से है। देखो रेट यहाँ पर फ़िलहाल हमें पता चल गया फिफ्टीन परसेंटेज। आपसे जो फार्मूला निकलता है वो पूछना चाहूँगा। ये जो है ये बेसिकली क्या है आपका, P इंटू में आर अपॉन टी है कि नहीं, P इंटू में आर अपॉन हंड्रेड है कि नहीं है, बोलो हाँ। क्योंकि ये क्या है आपका सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड आपका प्रिंसिपल के ऊपर जो आपने रेट परसेंटेज निकाला वही तो है। तो अगर मैं बोलूँ इसका मुझे अगेन आर परसेंट निकालना है, तो ये जो है ना नाइन्टी, ये बेसिकली है क्या, तो ये अपना प्रिंसिपल के ऊपर रेट अपॉन हंड्रेड ये हमने निकाल लिया, ठीक है। ये तो अपना हो गया ये वाली चीज़ जो हमने यहाँ पे सिक्स हंड्रेड निकाल रखी है। फिर इसके ऊपर अगेन मैंने रेट परसेंटेज निकाला, तब मुझे कितना मिला, नाइन्टी मिला। तो फिर आप चीज़ों को यहाँ से रिलेट कर सकते हो कि जो फार्मूला आता है ना difference of S I and C I, वो आपका यही होता है। कैसे होता है देखो, अगर मैं आपसे बोलूँ ये पूरा क्या है, सी आई है, और यहाँ पे मैं बोलूँ दो साल का एस आई कितना है, तो आप बोलोगे भाई इतना है, तो बचा हुआ कितना डिफरेंस होगा आपका नाइन्टी होगा, जो कि किसके इक्वल है, P R square upon hundred square के। तो यहीं से आपका फॉर्मूला बोल देते हैं कि टू इयर्स का जो सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का डिफरेंस का फॉर्मूला होता है वो होता है P R square upon hundred का स्क्वायर, ठीक है। तो फिलहाल हमें इतना बड़ा करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। अगर हम यहाँ पे ये निकालते हैं फिर मुझे एक इक्वेशन लेनी पड़ती कि P R upon hundred equal to six hundred है, फिर मैं इसको इससे डिवाइड करता, तो इन सारी चीज़ों करने की ज़रूरत मुझे पड़ी ही नहीं। मुझे अगर कंसेप्ट क्लियर था तो मैंने यहाँ से रेट को निकाल लिया फिफ्टीन परसेंटेज, ठीक है। अब रेट आ गया मेरा, तो मुझे क्या निकालना है, प्रिंसिपल निकालना है, ठीक है। प्रिंसिपल निकालने के लिए देखो क्या हुआ है, अब मुझे पता है कि प्रिंसिपल के ऊपर जब मैंने रेट परसेंटेज निकाली है, यानी प्रिंसिपल का फिफ्टीन परसेंट कितना है, तो बेटा प्रिंसिपल का फिफ्टीन परसेंट ही तो ये सिक्स हंड्रेड है, बोलो हाँ कि नहीं, समझ में आ रही है ना बातें। तो ये इक्वल टू में है सिक्स हंड्रेड के, क्लियर है। अब देखो कैसे कटेगा, फिफ्टीन से जाएगा कितने टाइम, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, ठीक है, और ये आ जाएगा आपका फोर्टी, यानी कि प्रिंसिपल आ जाएगा forty into hundred. It means कि आपका प्रिंसिपल कितना आ गया है, प्रिंसिपल अपना फोर थाउजेंड निकल करके आ गया है। बातें समझ में आ गई हैं क्या, कैसे आया है हमारा प्रिंसिपल कितना आ गया, फोर थाउजेंड रुपीज़, यानी कि अपना ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जहाँ थर्ड ऑप्शन में इंडिकेट कर रखा है। तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई कि नहीं हुई फटाफट से बता देंगे, ठीक है, बोलो हाँ। आप चलो इसे हटाता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। चलो हटा रहा हूँ इसको, ध्यान से देखेंगे।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपने पास में, ध्यान से समझना। अ क्लोज्ड वुडन, अब देखो आपको ना सारी चीज़ों को देखो मैं कितने आ, आसान तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो जब आप इन सारी चीज़ों को समझ जाओगे ना तो आधी चीज़ें तो आपके माइंड में अपने आप होने लगेंगी। इसलिए मैं जो भी समझा रहा हूँ उसे बिल्कुल ध्यान से वर्ड टू वर्ड सुने, ठीक है। माइंड में बिल्कुल अपने माइंड को खोल के रखें, ठीक है। तो उससे आपने अगर पीछे हो सकता है कॉन्सेप्ट पढ़ा हो या नहीं पढ़ा हो, लेकिन आप यहाँ से जो भी सीखो उसे बिल्कुल गांठ बांध लो और उसे लिख लो। अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है, पेपर नोट उठाओ और उसमें आप लिख लो, ठीक है, समझ गए। चलो इसको हटाता हूँ। अब देखेंगे क्या है अपना question. A closed wooden rectangular box, क्या बोल रहा है आपका, ये कोई रेक्टेंगुलर बॉक्स है, ऐसा बॉक्स है तो आपका ये थ्री डी फिगर बन रहा होगा, है ना, ऐसा कोई फिगर है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है इसमें वन सेंटीमीटर थिक वुड है, यानी कि अगर मैं बोलता हूँ ये आपकी वुड है तो इसकी जो वुड की थिकनेस है ना, ये जो थिकनेस थिक थिक होता जा रहा है, इसकी थिकनेस ही वन मीटर वन सेंटीमीटर की है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि आउटर डायमेंशन, यानी कि अगर मैं आपसे इस वाले फेस की बात कर लेता हूँ, मैं दूसरा कलर लेके दिखाता हूँ आपको। अगर मैं इस वाले फेस की बात करूँ आपसे, देखो इस वाले फेस की बात करूँ तो मुझे क्या दिख रहा है कि भाई ये जो आपकी वुड की थिकनेस है वो तो अपनी हो गई वन सेंटीमीटर, लेकिन मुझे बाहर बाहर की लेंथ पता है कि ये ट्वेंटी टू सेंटीमीटर लेंथ है। ब्रेथ अपनी कितनी है, ये अगर मैं इसे ब्रेथ बोलता हूँ तो ब्रेथ है अपनी सेवनटीन सेंटीमीटर की, और हाइट, हाइट अपनी क्या हो जाएगी, ये वाली अपनी हाइट हो जाएगी, तो हाइट हो गई हमारी यहाँ ट्वेल्व। ये सब बाहर बाहर से है। अब क्या बोल रहा है, it is filled to capacity with cement. अब जब इसे फिल किया जाएगा बच्चों तो एक बात बताना, इसके अंदर जितना भी सीमेंट फिल होगा वो इसके अंदर अंदर होगा कि नहीं होगा? तो मतलब हमें इसकी इनर डायमेंशन चाहिए सो that हम इसका क्या निकाल सकें, वॉल्यूम निकाल सकें अंदर का, जिससे हमें पता चल जाएगा अंदर हमने कितना वॉल्यूम सीमेंट का डाल दिया है। बात समझ पा रहे हो मेरी? अब देखो, अब फिर से दूसरे कलर से दिखा देता हूँ कि अगर ये बाहर आपका पूरा 22 सेंटीमीटर है, देखो बाहर अपना ये पूरा 22 सेंटीमीटर है, तो अगर मैं अंदर इतने की बात करूँ तो इसमें से देखो एक सेंट एक सेंटीमीटर की थिकनेस इस साइड से चली गई, एक सेंटीमीटर की थिकनेस इस साइड से चली गई, तो आपका ये जो 22 सेंटीमीटर था अंदर से कितना बचा, ये 20 सेंटीमीटर बचा कि नहीं बचा? बोलो हाँ। अब क्लियर हो रही है ना सारी बातें। अब ऐसे ही अगर मैं इस ब्रद की बात करूँ तो इसमें भी क्या हुआ, दोनों तरफ से एक एक सेंटीमीटर तो चला गया, ये बीच में कितना बचा होगा, तो ये 17 सेंटीमीटर की जगह अब कितना बचा होगा, 15 सेंटीमीटर, यानी कि अपनी जो अब ब्रेथ हो गई वो हो गई 15 सेंटीमीटर, लेंथ हो गई 20 सेंटीमीटर। अब अगर मैं हाइट की बात करता हूँ तो इसमें भी देखो ऊपर से भी ये वन सेंटीमीटर गया, नीचे से भी ये वन सेंटीमीटर गया, तो दोनों मतलब पूरी हाइट से कितना चला गया, टू सेंटीमीटर चला गया, कितना बचा ये टेन सेंटीमीटर। बात को समझ पा रहे हैं क्या? ठीक है, तो अपनी ये हो गई हाइट, ये हो गई लेंथ और ये हो गई ब्रेथ। अब हमें क्या निकालना है, इसका वॉल्यूम निकाल लेना है अंदर वाले का, तो फटाफट से वॉल्यूम क्या होता है, एल बी एच, यानी कितना हो जाएगा एल इंटू में ट्वेंटी इंटू में ब्रेथ फिफ्टीन इंटू में एच कितनी हो जाएगी टेन, यानी ये अपना निकल करके आ जाएगा three thousand cubic centimetre. Cubic centimetre क्यों? क्योंकि वॉल्यूम क्या होता है हमेशा क्यूब में होता है। क्लियर है? देखो कितना आ गया ये अपना थ्री थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। आपको समझ में आई सारी चीज़ें कि नहीं आई, बोलो हाँ फटाफट से, ठीक है। तो अपना क्या हो जाएगा यहाँ पर option number B right answer हो जाएगा, जो अपने फोर्थ ऑप्शन में इंडिकेट किया गया है। इसे हम टिक मार्क कर देंगे और आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर है सबको, सबको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इसे हटा दूँ अब। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अपने। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है हमको, ध्यान से देखेंगे। अ पीस ऑफ क्लॉथ, देखो a piece of cloth cost rupees thirty five if the piece were four metre longer and each metre were to cost rupees one lesser. तो अब बात को समझना, यहाँ पे उसने क्या बोला, एक क्लॉथ है, लेट से अपना एक्स सेंटीमीटर का क्लॉथ है, ठीक है, एक्स सेंटीमीटर का क्लॉथ है और उसकी जो कॉस्टिंग आ रही है वो थर्टी फाइव रुपीज़ आ रही है, ठीक है, थर्टी फाइव सेंटीमीटर। तो अब बात को बिल्कुल ध्यान से समझना, उसने क्या बोला, अगर ये जो क्लॉथ का पीस है वो फोर मीटर ज़्यादा लॉन्ग होता, यानी कि अगर वो कितना होता एक्स प्लस फोर मीटर का होता, ठीक है, ये अपना क्या है एक्स मीटर मान लेते हैं, ठीक है, सेंटीमीटर नहीं है ये एक्स मीटर है और ये थर्टी फाइव रुपीज़ में, ठीक है, थोड़ा सा आप ये डायमेंशंस का ध्यान रखें। ये कितना हो जाएगा अपना फोर याद कि एक्स प्लस फोर सेंटीमीटर का मेरा क्लॉथ हो गया। अब वो बोल रहा है जो इसकी कॉस्ट होगी ना वो रुपीज़ वन लेसर हो जाएगी ईच मीटर, यानी कि अगर मैं यहाँ पर बोलूँ एक्स जो हमने मीटर का क्लॉथ लिया है इसमें वाई मीटर पर रुपीज़, यानी वाई रुपीज़ पर मीटर का आपका कॉस्ट चल रहा था, वाई रुपीज़ पर मीटर। बात की गहराई को समझ पा रहे हैं, यानी कि अब जो है मेरे इसका जो मैंने एक्स प्लस फोर लेंथ का कपड़ा ख़रीदा है, अब उसमें जो है हर मीटर की कॉस्ट आपकी Y minus one rupees per metre हो गई है। समझ पा रहे हैं बात को? अच्छा, अब मैं सारी चीज़ को आप ज़रा आपको समअप कर देता हूँ, समराइज़ कर देता हूँ क्या बात हो रही है, बिल्कुल ध्यान से समझना अभी, क्योंकि इसके बाद में मैं ऐसे आप लिख लेना, इसको हटा के फिर आपको मैं इसका रिजल्ट दिखाऊंगा कैसे हम इसको सॉल्व करने वाले हैं। देखो क्या बात है, जब मैं दुकान पे गया मैंने एक्स मीटर का कपड़ा ख़रीदा, कितने रुपए में, तो थर्टी फाइव रुपीज़ में मैंने ख़रीद लिया और मुझे जो रेट पड़ा वो पड़ा वाई रुपीज़ पर मीटर का, ठीक है। फिर मैंने क्या बोला, मैं फोर सेंटी फोर मीटर कपड़ा ज़्यादा ख़रीद लेता हूँ, तो मैंने फोर मीटर ज़्यादा कपड़ा ख़रीद लिया, यानी कि एक्स प्लस फोर मीटर का कपड़ा ख़रीद लिया। लेकिन अब मुझे जो उसके ऊपर कॉस्ट पड़ रही है ना वो Y minus one rupees per metre की पड़ रही है, और इसके बाद में जो टोटल कॉस्ट है मेरी वो सेम है, यानी कि मैं जितना पैसा दे के आ रहा हूँ ना वो मेरा सेम ही है, लेकिन इस बार मैं एक्स प्लस फोर सेंटीमीटर का क्लॉथ और लेके आ गया, मतलब फोर सेंटीमीटर ज़्यादा क्लॉथ लेके आ गया। बात को समझ पा रहे हैं? तो वो पूछ रहा है कि how long is the piece of cloth, यानी जो आपका क्लॉथ है उसका जो लेंथ है वो कितनी है। अब मैं ज़रा इसको हटाता हूँ, आपने इतनी बात समझ लिया एक्स क्या है वाई क्या है, ठीक है, सारी चीज़ें क्लियर हो गई। अब मैं इसे ज़रा हटा देता हूँ, फिर आपको समझाता हूँ कैसे चीज़ें हम अरेंज कर रहे हैं। हटाता हूँ, देखेंगे।
अब मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से सुनना है। यहाँ पे मैंने क्या बोला, एक्स सेंटीमीटर का क्लॉथ है अपना। अगर मैं बोलता हूँ एक सेंटीमीटर क्लॉथ की कीमत आपकी वाई रुपीज़ है, तो जो टोटल हमारा रुपीज़ निकल के आ रहा है वो थर्टी फाइव रुपीज़ निकल के आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, एक्स मीटर मैंने क्लॉथ ख़रीदा, वाई इसका रेट है, मतलब वाई मीटर पर वाई रुपीज़ पर मीटर इसका रेट है, और ये मेरा निकल के थर्टी फाइव रुपीज़ आ रहा है। इतनी बात क्लियर है। तो फिर दूसरा केस क्या हो जाएगा मेरा कि अब मैंने क्लॉथ क्या किया, चार मीटर बढ़ा लिया, यानी एक्स प्लस फोर लिया है, और मेरा जो रेट है वो वन रुपी लेस हो गया, यानी कि Y minus one Y minus one rupees per metre का मैंने अब इसका क्लॉथ की कीमत हो गई है मेरी, ठीक है। और इसका मैंने इंटू कराया तो पहले ही जितने मेरी जो टोटल कॉस्ट है वो रिमेन अनचेंज्ड, यानी कि इस बार भी थर्टी फाइव रुपीज़ निकल के आ रही है। अब देखो यहाँ से मुझे क्या पता चलता है इस इक्वेशन से, अगर मैं देखता हूँ तो मुझे दिख रहा है कि y इक्वल टू कितना आ जाएगा, थर्टी फाइव अपॉन का एक्स आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, क्लियर है। तो मैं इस y की वैल्यू क्या करता हूँ यहाँ पे डाल देता हूँ। अब आपको ये दो केस समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, फटाफट से हाँ बोलेंगे, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा, एक्स प्लस फोर इंटू में y की प्लेस पे मैंने डाल दिया थर्टी फाइव अपॉन एक्स, और ये हो जाएगा माइनस वन इक्वल टू कितना हो जाएगा ये थर्टी फाइव, क्लियर है। हाँ भाई, अब ये कितना हो जाएगा थर्टी फाइव, अगर मैं देखो अब क्या कर रहा हूँ, इसका इसमें इंटू करा रहा हूँ, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा एक्स इंटू में थर्टी फाइव अपॉन एक्स, यानी कि ये थर्टी फाइव बचेगा। फिर कितना आ जाएगा माइनस का एक्स, फिर आ जाएगा ये प्लस का थर्टी फाइव इंटू फोर कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव फोर जा वन फोर्टी, तो वन फोर्टी अपॉन एक्स, और ये हो जाएगा माइनस का फोर, और कितना हो जाएगा अपना इक्वल टू में थर्टी फाइव, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक सारी बातें भैया, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फटाफट से बोलेंगे, ठीक है। इक्वल टू में थर्टी फाइव है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसका एलसीएम ले लेता हूँ एक्स का, ठीक है। इसका मैंने ले लिया एलसीएम, तो ये कितना आ जाएगा थर्टी फाइव एक्स माइनस का ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, और ये हो जाएगा प्लस का वन फोर्टी, और ये माइनस का फोर एक्स, और इक्वल टू में आ जाएगा अपना थर्टी फाइव, ठीक है। अब मैं ज़रा ऊपर का अपना जो रेड कलर से लिखा हुआ है इसको मैं इरेज कर रहा हूँ, आपने अगर अभी तक नोट नहीं किया है तो इसको नोट कर लेना, ठीक है। अब देखो इसे मैं हटा देता हूँ, ध्यान से समझेंगे अब हम आगे क्या करने वाले हैं। तो ये देखो भाई, अब यहाँ पर देखो भाई, अब ये कितना हो जाएगा थर्टी फाइव एक्स, और ये है माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस में वन फोर्टी अपना माइनस का फोर एक्स, और ये जो है हमने यहाँ पे क्रॉस करा दिया तो ये एक्स कहाँ चला गया, थर्टी फाइव के साथ चला गया, इक्वल टू हो गया ये अपना थर्टी फाइव एक्स, ठीक है। तो अब क्या है, थर्टी फाइव एक्स से थर्टी फाइव एक्स कैंसिल हो गया, ठीक है। तो अगर मैं इसे लिखना चाहूँ, इसे मैं ना एक इसे लेके मैं उस साइड चला गया, यानी कि इसे मैंने आ, आपका आर एच एस में शिफ्ट कर दिया, तो ये कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स माइनस का वन फोर्टी इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अब अपनी इक्वेशन निकल के आ गई कि नहीं आ गई, जहाँ पर x क्या है अपने क्लॉथ की लेंथ है, क्या है How long is piece of cloth पूछा हुआ है ना, तो हमने एक्स को मान लिया है अपना क्लॉथ के जो हमारी लेंथ है वो हमारी एक्स है, ठीक है। अब मैं इन सारी चीज़ को हटाता हूँ, हमें ये इक्वेशन मिल गई है जिसे हमें सॉल्व करना होगा और एक्स की वैल्यू निकालनी है। क्लियर है यहाँ तक? अब मैं इन सारी चीज़ों को हटा रहा हूँ, ध्यान से देखेंगे। अपनी इक्वेशन थी एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स माइनस का वन फोर्टी, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ, वन फोर्टी इंटू में एक्स स्क्वायर करोगे तो वन फोर्टी एक्स स्क्वायर के ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं जिन्हें हम ऐड करेंगे तो हमें फोर एक्स मिल जाए। तो मैंने बोला ठीक है, फोर्टीन इंटू में टेन होता है, फोर्टीन एक्स इंटू में ten x one forty x square हो जाएगा, यानी कि x square plus fourteen x और अपना माइनस का टेन एक्स प्लस माइनस का वन फोर्टी से मैंने ऐसे तोड़ दिया। तोड़ सकता हूँ कि नहीं तोड़ सकता हूँ? हाँ भाई। अब ये एक्स कॉमन ले लिया तो ये आ गया एक्स प्लस का फोर्टीन और ये माइनस का टेन कॉमन ले लिया तो ये आ जाएगा एक्स माइनस का फोर्टीन, ठीक है, प्लस का फोर्टीन माइनस का कॉमन ले लिया तो ये हो जाएगा एक्स प्लस का फोर्टीन और दूसरे में अपना एक्स माइनस का टेन। ये अपने फैक्टर्स निकल के आ गए इस इक्वेशन के कि नहीं निकल के आगे, बोलो हाँ, ठीक है। तो अब मुझे अब मुझे यहाँ से क्या पता चल रहा है कि अगर मैं x equal x plus fourteen equal to zero रखता हूँ तो मेरा आएगा एक्स इक्वल टू माइनस का फोर्टीन, हाँ कि नहीं। और फिर अगर मैं x minus ten equal to zero रखता हूँ तो मेरा एक्स कितना आएगा, टेन आएगा। तो मुझे यहाँ से क्या पता चल रहा है कि भैया जो क्लॉथ की लेंथ होगी वो अपनी माइनस में तो आ नहीं सकती है, तो ये वाला आंसर तो अपना गलत हो जाएगा, इसे हम नहीं लेंगे, ठीक है, एक्सक्लूड करते हैं। और हमारा जो है एक्स इक्वल टू यहाँ से टेन सेंटीमीटर निकल के आ जाएगा, यानी क्लॉथ की जो लेंथ है वो अपनी कितनी हो जाएगी, टेन टेन मीटर की हो जाएगी। सॉरी, जहाँ जहाँ मैंने सेंटीमीटर यूज़ किया है उस पर आप ध्यान ना दें, कृपया मीटर ही रखें, ठीक है। तो मीटर क्या है अपनी x equal to ten metre अपनी लेंथ निकल के आ जाएगी क्लॉथ की, यानी option number one right answer हो जाएगा यहाँ पर हमें फोर्थ ऑप्शन में जो इंडिकेट किया गया है, ठीक है। तो क्लियर है यहाँ तक सारी बातें, इसे हटाता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब जरा हटाता हूँ इसको, देखेंगे अब भी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, two poles of the height fifteen metre and twenty metre, ठीक है। दो पोल हैं जिनकी हाइट है फिफ्टीन मीटर और ट्वेंटी मीटर, तो ये लो मैं बना लेता हूँ। ये लेट से अपना फिफ्टीन का हो गया, ये हो गया अपना ट्वेंटी का, और ये आपका ग्राउंड लेवल है, ये आपके ग्राउंड पे ऐसे रखे हुए हैं, ठीक है। अब क्या बात हो रही है, ये हम यहाँ पे लिख देते हैं, ये फिफ्टीन मीटर है और ये आपका ट्वेंटी मीटर का है। अब इनके बीच में ये जो डिस्टेंस है क्या दे रखा है हमें, if the distance between their feet is twelve metre, तो इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो ट्वेल्व मीटर है इनके फीट पर। तो पूछ रहा है डिस्टेंस बिटवीन their top बता दें, यानी कि दूसरे कलर का अगर मैं यूज़ करता हूँ तो आपको समझ में आएगा कि हमसे ये वाली लेंथ पूछी जा रही है, ठीक है। इसको अगर मैं यहीं तक रख लेता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा हम इसे इरेज कर देंगे ऊपर का। तो देखो भाई अब हमसे इसकी लेंथ पूछी जा रही है। ये जो टॉप जो आपका पोल है ना, ये दो, इन्हें जो ऐड जोड़ने वाली टॉप से जो लेंथ होगी वो डिस्टेंस पूछ रहा है, ठीक है। तो अब अगर मैं इसे देखता हूँ, ठीक है, एक तो ये हो गया, फिर मैं इसे इसे ऐड कर देता हूँ पूरा आपका, ठीक है, ये आपका ऐड हो जाएगा। तो अगर मैं इसे इससे यहाँ से लेके यहाँ तक ज्वाइन करता हूँ तो ये जो होगा ये भी अगेन ट्वेल्व मीटर का होगा, हाँ कि नहीं, और ये इस पर परपेंडिकुलर होगा। तो हमसे ये पूछा जा रहा है, ये फिफ्टीन है, ये कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा अगर मैं इतने इतने पोर्शन की बात करूँ। क्लियर है। तो अब मुझे पता है ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा कि नहीं बन रहा।
दूसरे कलर का यूज़ करके दिखाता हूँ। ये जो है अपना एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा है, बोलो हाँ, ठीक है। तो इसमें क्या है हमारा, अगर मैं ट्वेल्व को बेस मान लेता हूँ, बेस कितना है अपना ट्वेल्व है, परपेंडिकुलर अपना फाइव है, तो ये जो हाइपोटेनस बन रही है ना, इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, मैंने आपसे बोला हुआ है पाइथागोरन पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स हैं, वो आप याद करके रखें, मुश्किल से टेन ट्रिपलेट्स हैं, वो आपके बहुत काम आएंगे, चाहे आपका एसएससी का पेपर हो, चाहे C G L, C H S L, चाहे एसएससी का कोई भी पेपर हो, रेलवे का कोई भी पेपर हो, जिसमें मैथ आती है, ट्रिग्नोमेट्री आती है, या फिर आपका अलजेब्रा आती है, या फिर आपका कुछ भी मतलब एडवांस मैथ का कोई भी टॉपिक आता है, तो उसमें आपका ये जो है ट्रिपलेट्स का बहुत ज़्यादा यूज़ पड़ेगा आपको। समझ में आ रही है मेरी बातें, ठीक है। तो फ़िलहाल अब देखो ये कितना हो गया, फाइव और ट्वेल्व, फाइव और ट्वेल्व हो गया, यानी कि आपका जो परपेंड जो हाइपोटेनस होगा वो थर्टीन हो जाएगा। ट्रिपलेट अगर जिन्हें आते हैं उन्हें समझ में आ गया होगा, जिन्हें नहीं आते हैं उन्हें भी दिखा देता हूँ। जो हाइपोटेनस होगा बेटा पाइथागोरियन थ्योरम से, वो क्या हो जाएगा आपका, फाइव का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर, बोलो हाँ कि नहीं, क्लियर है। तो ये कितना निकल के आ जाएगा, twenty five plus one forty four, twenty five plus का one forty four, twenty five plus का वन फोर्टी फोर, यानी ये हो जाएगा आपका अंडर रूट का वन सिक्सटी नाइन, यानी कि कितना हो जाएगा ये थर्टीन हो जाएगा। समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो अपना ये जो डिस्टेंस है थर्टीन अपनी मीटर निकल के आ गई है, तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जो अपने फोर्थ ऑप्शन में इंडिकेट कर रखा है। इसे हम राइट टिक कर देंगे और आगे बढ़ जाएंगे। बात समझ में आई कि नहीं आई? हमसे यही वाली जो डिस्टेंस हमसे क्या पूछी गई थी, बिटवीन their tops, यानी इनके टॉप के बीच में कितनी डिस्टेंस है वो हमने निकाल ली है, आपको समझ में आ ही गया होगा। तो फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अगर समझ में आ रही हैं चीज़ें तो सेशन को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। चलो भाई इसको हटा रहा हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फटाफट से। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में अपन से क्या बोला गया है कि एरिया ऑफ अ ट्रायंगल, यानी कि हमसे एक ट्रायंगल का एरिया बोला गया, तो ये लो एक ट्रायंगल बना लेता हूँ मैं एबीसी। थोड़ा सा अच्छा नहीं दिख रहा है, इसे थोड़ा अच्छा बना लेते हैं। देखिए ये हो गया अपना triangle A B C, clear है। अब क्या बोल रहा है, इस एरिया का जो आपका सरफेस एरिया है इस ट्रायंगल का, वो है सिक्सटी थ्री स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है, ओके। अब क्या बात है, two parallel lines D E and F G are drawn such that they divide the line segment A B and A C into three equal part. अच्छा जी ठीक है, दूसरे कलर का यहाँ पर मैं यूज़ कर लेता हूँ। क्या कौन कौन सी लाइन बनाई जा रही है ध्यान से देखेंगे। डी ई, डी ई बनाई जा रही है और आपकी एफ जी बनाई जा रही है, ठीक है। ये लेट से आपकी डी ई हो गई और ये हो गई आपकी एफ जी। अब मैंने इसे ऐसे कैसे बना लिया, क्योंकि देखो डी डी ई वाली जो लाइन है वो आपके ए बी से शुरू हो रही है, यानी कि ए से ए बी से शुरू होगी और ए सी पर मिलेगी, यानी डी से ई और एफ जी से आपकी ए बी से शुरू होकर ए सी पर मिलेगी, तो आपका एफ वाला पॉइंट यहाँ पर, जी वाला यहाँ पर, ठीक है। अब क्या पूछ रहा है हमसे, क्वाड्रिलेटरल का एरिया बता दें डी ई एफ जी का। तो देखो भाई कौन से क्वाड्रिलेटरल का एरिया पूछा है हमसे, डी ई एफ जी, ये जो है आपका, ये जो क्वाड्रिलेटरल बन रहा है इसका हमसे एरिया पूछा गया है, ठीक है। तो अब एक बात क्या है, इन्होंने तीन इक्वल पार्ट्स में इसको डिवाइड कर दिया है। तो अब देखो इन्होंने खुद आपसे जब क्वेश्चन में बोल दिया कि इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया, मतलब कि इनका जो रेशियो होगा वो कितने रेशियो में आ जाएगा, इसका रेशियो वन तो इसका रेशियो वन तो इसका रेशियो वन, तीनों इक्वल पार्ट में डिवाइड हो गए कि नहीं हो गए। तो अगर इनका तीनों का लेट से मैं one plus one plus one, अगर मैं बोलूँ area of triangle A B C कितना हो जाएगा, तो इसके हिसाब से थ्री हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। और इस थ्री की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, सिक्सटी थ्री दे रखी है। वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी वन स्क्वायर यूनिट हो जाएगी। यानी कि अगर मैं इसकी बात करूँ डी एफ जी, इसका एरिया कितना है, वन है, वन की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी वन है, यानी कि अपना ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। टू वाले ऑप्शन में इंडिकेट किया गया, फटाफट से इसे मार्क कर देंगे और आगे बढ़ जाएंगे। देखो क्वेश्चन बड़ा ही आपको लॉन्ग दे रखा है, लंबा दे रखा है, पढ़ने में बड़ी आपको तकलीफ होगी, लेकिन है बड़ी छोटी सी चीज़। उन्होंने खुद क्वेश्चन में बोला हुआ है कि भैया तीन इक्वल पार्ट हैं, फिर उसमें आपका एक क्वाड्रिलेटरल का एरिया पूछ लिया। अगर आपसे इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया पूछ लेते डी ए सी ई का, तो आप टू का निकाल लेते हैं ना, यहाँ पे ट्वेंटी वन इंटू टू कर देते हैं। बात समझ में आ रही है भाई, क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता हूँ, यहाँ से हम हटाते हैं इसको, देखेंगे भाई सेकेंड। देखो भाई अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं अब अपने। आई होप कि आपको ये तो समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे ध्यान से, अब हमसे क्या बोल रहा है कि इसमें से कौन से नंबर के लिए हमारा ट्रू है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे देखना क्या है, कौन सा बड़ा है कौन सा नंबर छोटा है। तो देखो कैसे देखते हैं एक बार, देखो ध्यान से। तो देखो अपने पास में अगर मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले सबकी इनकी ना इनकी ना हमें क्या करना होता है, डेसिमल में हम इनका अप्रॉक्स में वैल्यूज़ देखते हैं। कैसे देखते हैं, अगर मैं थ्री बाई एट की बात करता हूँ तो थ्री बाई एट मेरा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अगर मैं ज़ीरो पॉइंट आपका कितना हो जाएगा एट थ्री या ट्वेंटी फोर, यानी कि जीरो पॉइंट थ्री के लमसम आएगा ये, ठीक है। साइड वाइज हम इसकी वैल्यू लिख लेते हैं। देखो भाई अगर मैं बात करता हूँ थ्री बाई एट की, ये कितना आएगा अपना ज़ीरो पॉइंट थ्री आएगा, क्लियर है। अब अगर मैं बात करता हूँ नाइनटीन अपॉन सेवेंटी थ्री, तो आप बोलोगे सर इसे कैसे करें, तो एक बात समझना, आप अगर इसे सेवेंटी के अप्रॉक्स लेके जाओगे, इसमें क्या करोगे आप लगाते हो ज़ीरो पॉइंट, इसके बाद आप देखोगे सेवन सेवेंटी थ्री या टू वन जीरो, यानी कि सेवेंटी थ्री में भी आप कहीं ना कहीं टू टाइम्स ही पहुंच पाओगे। तो सेवेंटी थ्री टू जा कितना हो जाएगा वन फोर्टी सिक्स, यानी कि ठीक है वन नाइन्टी में वन फोर्टी सिक्स जाएगा तो आपका बचेगा फोर्टी फोर, यानी ये ज़ीरो पॉइंट टू के आसपास आएगा, हाँ कि नहीं। इसी तरीके से अगर आप twenty nine upon forty seven करोगे तो आपने देखा कि फोर्टी फाइव में अगर आप देखते हो तो फाइव टाइम्स कम जा रहा है, यानी फोर्टी सेवन फाइव जा कितना हो जाएगा आपका टू फिफ्टी फाइव आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, हाँ भाई फोर्टी सेवन फाइव जा, ठीक है। तो ये आपका कहीं ना कहीं ज़ीरो पॉइंट फाइव के आसपास पहुँच रहा है, क्लियर है। तो ऐसे ही अगर मैं इसे देखता हूँ सेवनटीन अपॉन थर्टी नाइन है अपने पास में, सेवनटीन अपॉन थर्टी नाइन मतलब ये कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट, अगर इसे फोर्टी मान लेता हूँ तो फोर फोर जा सिक्सटीन, यानी इसका भी कहीं ना कहीं ज़ीरो पॉइंट फोर, तो थर्टी नाइन फोर जा कितना हो जाता है वन फोर्टी सिक्स, या राइट है। तो ज़ीरो पॉइंट फोर क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू कहीं ना कहीं इसके अप्रॉक्स निकल के आ रही होगी। अब मैं अगर इसका देखता हूँ क्या ऑर्डर होना चाहिए, तो बच्चों ध्यान से देख के बताओ मुझे सबसे बड़ा कौन सा इसमें twenty nine upon forty seven निकल के आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो twenty nine upon forty seven इसमें ही बड़ा है आपका अकेला। और इसके बाद आपका क्या आएगा जीरो पॉइंट फोर यानी सेवनटीन अपॉन थर्टी नाइन, ये ऑर्डर भी करेक्ट हो गया। इसके बाद में अपना थ्री बाई एट आएगा, ये भी करेक्ट है। और फिर आपका नाइनटीन अपॉन सेवेंटी थ्री ये भी करेक्ट है, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा अपना राइट आंसर हो जाएगा, जो अपना सेकंड ऑप्शन में ही दे रखा है, हमको इंडिकेट कर रखा है। तो हम इसे क्या करेंगे, टिक कर देंगे और आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर है, बात समझ में आई कि नहीं आई, बोलो हाँ फटाफट से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूँ, इसको हटा देता हूँ। अब इसको हमने हटाया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपने पास में। देयर आर नाइन्टी कॉइन्स, अब समझना इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से कि there are ninety coins comprising of five and ten paisa coin, ठीक है। हमारे पास में बात को समझना, टोटल नाइन्टी कॉइन्स हैं, ठीक है, जिसमें कुछ आपके फाइव पैसा के कॉइन हैं और कुछ आपके टेन पैसा के कॉइन हैं, ठीक है। तो लेट से फाइव पैसा वाले कॉइन कितने हैं, एक्स हैं, और टेन पैसा वाले कॉइन आपके पास वाई हैं। इतनी सी बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर मेरी क्या बात क्लियर हो गई मुझे कि एक्स प्लस वाई कॉइन मिला करके टोटल नाइन्टी कॉइन निकल के आ रहे हैं, ठीक है। ये बात समझ में आती है क्या? ये मैंने फर्स्ट इक्वेशन रख दिया इसको। अब क्या बोला जा रहा है, the value of of the all the coins is rupees seven, ठीक है। दूसरे कलर से दिखाता हूँ, ये सेवन रुपीज़ का मतलब टोटल कितना हो गया, ये अपना सेवन हंड्रेड पैसा हो गया कि नहीं हो गया, यानी कि सारे कॉइन्स की वैल्यू मिला करके टोटल सेवन हंड्रेड पैसा है। यानी कि ये कितना हो जाएगा, अगर मैं इसकी बात करूँ फाइव पैसा के अगर एक्स कॉइन है तो टोटल फाइव एक्स आपका इसकी वैल्यू हो जाएगी, और अगर ये टेन पैसा के वाई कॉइन है इसकी टोटल वैल्यू टेन वाई हो जाएगी। यानी कि यहाँ से मुझे पता चल गया कि फाइव एक्स प्लस का टेन वाई इक्वल टू में कितना है, सेवन हंड्रेड पैसा टोटल है। ये मेरी सेकंड इक्वेशन हो गई। सबको बात समझ में आती है क्या यहाँ तक? बोलो हाँ फटाफट से। अब देखो मैंने क्या किया, अब मैंने देखा मुझे निकालना है फाइव पैसा कॉइन पूछ रहा है वो, how many five paisa coin, यानी मुझे एक्स की वैल्यू चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, मुझे यहाँ को, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, दोनों इक्वेशन में वाई की वैल्यू जो है, वाई का कोएफिशिएंट है उसको इक्वेट कर लेता हूँ, फिर मैं माइनस कर दूंगा, ठीक है। तो देखो ऊपर जो फर्स्ट इक्वेशन है ना, मैं इसमें टेन का इंटू कर देता हूँ, तो ये क्या बन जाएगा, टेन एक्स बन जाएगा, ये इधर टेन वाई बन जाएगा और ये आपका नाइन हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। इतनी सी बात समझ में आ गई। अब मैं ऊपर वाली फर्स्ट इक्वेशन से सेकंड इक्वेशन को माइनस कर रहा हूँ। टेन एक्स में से फाइव एक्स जाएगा, कितना बचेगा, फाइव एक्स। टेन वाई में से टेन वाई जाएगा, टोटल कैंसिल हो जाएगा माइनस होके, ठीक है। ये आपका सेवन हंड्रेड में से नाइन हंड्रेड में से सेवन हंड्रेड जाएगा, कितना बचेगा, टू हंड्रेड बचेगा। तो यहाँ से एक्स कितना निकल के आ गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी और आपका एक ज़ीरो फोर्टी, यानी कि एक्स इक्वल टू फोर्टी निकल के आ गया। तो हमें पता चल गया कि जो आपका फाइव पैसा है उसके कितने कॉइन थे, एक्स कॉइन थे, यानी फोर्टी कॉइन्स जो हैं आपके फाइव पैसा के हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, जो कि अपना फर्स्ट ऑप्शन में इंडिकेट किया गया है, ये अपना राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको ये बात बोलो समझ में आई कि नहीं आई, यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हुई अभी तक के सेशन की आपको। तो हम क्या करते हैं, इसको आप इसे नोट कर लेना, इसे मैं हटा रहा हूँ, ज़रा पॉज करके आप इसे नोट कर लेंगे, ठीक है। तो यहीं पर हम अपने सेशन को एंड करेंगे। थोड़ा छोटा छोटा वीडियोस रखते हैं, क्या होता है, नहीं तो फिर आपको समझ नहीं आती हैं चीज़ें, आप इतनी चीज़ों को ग्रेस्प करके रखो, ठीक है। फिर आपको थोड़े टाइम के बाद क्या होगा, इस वीडियो का पार्ट टू मिल जाएगा जिसमें हम पूरा पेपर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो ऐसे हम क्या करेंगे, टू पार्ट्स में इस पेपर को डिस्कस कर लेते हैं। तो आपको समझ में आ रही है सारी चीज़ें, तो क्या करेंगे, सेशन को लाइक कर दें फटाफट से और कमेंट करके बताएं सर कैसा लग रहा है। एंड अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा रेलेवेंट कंटेंट हो सकता है वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा टाइम टू टाइम। एंड आपको अभी भी ऑलरेडी काफ़ी सारा कंटेंट आपका अपलोड हो चुका है, तो उसे जाके आप ज़रूर देख लेना, ठीक है। Okay then guys, thank you so much, bye, take care. Part two में मिलते हैं इसके, ठीक है, चलो।